सेवाही संगठन के तहत दीन द्याल नगर मंडल के तत्वावधान में आयोजित कोवीट वैक्सिनेशन हेल्प डिस्क का सुभारम भाशपा के छेत्री अधिक्स डॉक्टर धर्मीन दुस्रिंग दौरा किया गया जिसके संबन्द में भाशपा के छेत्री अधिक्स डॉक्टर धर्मीन दुस्रिंग ने कहा कि कोवीट की महामारी से निजात दिलाने के लिए ठीका करण एक बहुत बड़ा हतियार है उन्होंने बताया कि प्धानवंत्री नरीन रमूदी ने 18 वर्ष से उपर के वैक्तियों क पर निसुल कर ठीका करण का विवस्था किया है जिसके तहत भाशपा के कारेकरता जनपत के सभी वैक्सिनेशन केंडर पर पहुँच कर ठीका करण में नागरिकों की मदद करने का काम कर रहे हैं तथा गांग ओ जाकर लोगों को ठीका करण के लिए प्रेडित भी कर रहे है उन्होंने कहा कि टिका करण केंद्रों पर नागरिको की काफी भीड होती है जिसको देखते वे कोवीड वेक्सिनेशन हेल्प डेस्क का सुभारम किया गया है जो लोगों की मदद करने का काम करेगा इस औसर पर भाशपा की महानगर अध्यक्ष राचेश कुपता, महानगर मंतरी, मनुज एक्रहरी, पारशत जितेंद्र चौधरी जीतू, सिध्धान्तो घोष, महानगर मीडिया प्रभारी चंदन आरे सहित अन्य लोग मौजूद रहें इस संबंद में गुरकपूर नियोस से बात करते वे भाशपा की छेत्री अध्यक्स जॉक्टर धर्मेंदर सिंग ने कहा सफ साथा बादाच्छि को एला पीशे पीशे डिशेट आले डाक्टर साब कर दे आंसे डाक्टर आले पीशेट तो अपने आज है कि हमार ने इस तरवर वीड़ाउन भाउट है पार ने बहु कुसे एक है तो फ्ड़ा सब्सक्राज वह प्रसल अब दया जैदा है सब्सक्राइब करने के लिए तीका करने बैक्सित करने के लिए बैक्सिनेशन एक बहुत बड़ा आस्त्र है और हमारे देश के सश्वी प्रधान मंतिरी नरेंद्र भाई मोदी जी ने 18 वर्ष से उपर के सभी लोगों को मुप्त में तीका करने का उन्होंने ने शुल्क ब्वश्ता की है भारती जनता पार्टी के सभी कारे करता इस सभी ज करके उनको मदद करने का काम प्रेरित करने का काम की लोग तीका लगमाएं वैक्सिनेशन में योगदान करें और उत्तरपदेश के मुख्यमंत्री जी ने भी लगातार इस दिशा में हम सब को आवान किया है और इसी दिशा में आज गोरपकूर महानगर के दीन द्याल नग करें के तट्वादान में यहां पर हम लोग गन्षान केंद पर हेल्फ डेस्क एनि कहीं कोई किसी को असुबधा है कोई बात है तो आम यहां पर उनको मदद करने के लिए यहां है लगाएं तक यह ठीका करन का अभियान बैक्सिनेशन का अभियान चलता रहेगा बारती जन किंद्रों पर रहा करके उनको मदद करने का काम करेंगे